नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे कि डोलो सस्पेंशन का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है दोनों सस्पेंशन को बच्चों को कैसे देना चाहिए और दोनों सस्पेंशन की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं और यह भी डिसकस करेंगे कि दोनों सस्पेंशन को बच्चों को देते समय क्या-क्या सामधानिया रखनी चाहिए दोनों सस्पेंशन का उप्योग मुख्य रूप से बुखार को कम करने के लिए किया जाता है। दोनों सस्पेंशन के अंदर सौल्ट कमपोजिशन पैरा सितामोर होता है। दोनों सस्पेंशन 120 mg पर 5 ml वद 250 mg पर 5 ml और ड्रॉप्स की फॉर्म में अवेलेबल है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि दोनों सस्पेंशन की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं। वैसे दोनों सस्पेंशन दर्द और बुखार की एक बहुत ही सुरक्षित दवा है। और ज्यादातर बच्चों में डोलो सस्पेंशन की वज़से कोई side effects नहीं होते हैं. लेकिन ज्यादा खुराक में डोलो सस्पेंशन को लेने से liver damage हो सकता है. इसलिए आपको डोलो सस्पेंशन को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई खुराक में ही बच्चे को देना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे कि डोलो सस्पेंशन को बच्चों को देते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। लगातार दस दिन से अधिक डोलो सस्प जैसे पेरासितामोल आदी से ऐलर्जी हैं, तो ऐसे बच्चों को डोलो सस्पेंशन को नहीं देना चाहिए। लेने की सलाह देते हैं वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका डोलो सस्पेंशन से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पु सकती है